Hello students, welcome to my YouTube channel. इसका नाम है EduKativ और आज हम पढ़ने वाले हैं chapter 4 materials, metal and non metal. Material का मतलब होता है पदार्थ और metal और Non-metal का मतलब क्या होता है? धातु और अधातु। तो चलिए चैप्टर स्टार्ट करते हैं। You are familiar with a number of materials like iron, aluminium, copper etcetera. तो बच्चों आप सभी बहुत से मटेरियल से परिचित होंगे जैसे कि लोहा, एल्युमिनियम और तांबा। Some material have been given in table 4.1। तो कुछ मटेरियल हमें यहाँ टेबल 4.1 में दिए भी हुए हैं। यह है टेबल 4.1। तो देखिए ज़रा कौन-कौन से मटेरियल दिए हुए हैं यहाँ पर। आयरन, कोल, सल्फर, एल्युमिनियम और copper. Can you name the material which are metals? तो क्या आप उन मटेरियल के नाम बता सकते हो जो कि metal हैं यानी कि धातु हैं? तो देखिए बच्चों कौन-कौन से धातु हैं इनमें से। आयरन है, एल्युमिनियम है और कॉपर है। ये तीनों क्या हैं? धातु हैं यानी कि मेटल्स हैं। The rest of the material in table 4.1 are non metal. और इनके अलावा जो बचे हुए जो मटेरियल हैं वो क्या हैं? Non metal. कौन-कौन से बचे हैं? कोल एंड सल्फर यानी कि कोयला और sulphur. Metals can be distinguished from non metal on the basis of their physical and chemical properties. तो हम इन दोनों में डिफरेंस कैसे कर सकते हैं बच्चों, metal और Non-metal में? इनकी फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज़ के आधार पर इन दोनों में अंतर कर सकते हैं। Recall that lustre and hardness are physical properties. तो जो लस्चर होती है चमक और हार्डनेस यानी कि मजबूती, ये क्या है? दोनों की दोनों ही फिजिकल प्रॉपर्टीज़ होती हैं। तो ये टे-, टेबल में आपको बनाकर दिखाया हुआ है कि जो मटेरियल दी-, दिए हुए हैं यहाँ पर उसके अकॉर्डिंग आपको ये टेबल फिल करनी है कि कौन सा मटेरियल शाइनी है, कौन सा डल है, कौन सा वेरी हार्ड है और कौन सा हार्ड नहीं है। तो आप इस टेबल को फिल कीजिए। Have you ever seen a blacksmith beating an iron piece or an article made up of iron like spade, shovel and axe? तो बच्चों आपने क्या कभी किसी लुहार को देखा है किसी लोहे के टुकड़े को पीटते हुए या लोहे से बने किसी औजार को जैसे कि फावड़ा, कुल्हाड़ी या बेलचा, इनमें से किसी को पीटते हुए देखा है? Do you find a change in the shape of these article on beating? और आपने अगर कभी देखा हो तो क्या अभी ये महसूस किया है कि क्या उसको पीटने के बाद उन औजारों की शेप में कोई अंतर आता है, चेंज आता है?
Would you expect a similar change if we try to beat a wood log? और क्या आप ऐसा सोचते हैं कि अगर लोहे के औजार की जगह किसी लकड़ी के टुकड़े को पीटा जाता तो उसमें भी ये चेंज सेम ही होते? Let's find out. तो देखिए, हम एक एक्टिविटी करके देखते हैं जिससे कि पता लगे कि क्या चेंज होते हैं। Take a small iron nail, a coal piece, a piece of thick aluminium wire and a pencil lead. तो यहाँ पे हमने चार चीज़ें ली हैं। क्या क्या ली हैं बच्चों? एक लोहे की कील, एक कोयले का टुकड़ा, एक एल्युमिनियम वायर और एक lead pencil. Beat the iron nail with a hammer. तो जो आयरन की कील है, लोहे की कील है, उसको क्या कर रहे हैं? लोहे की जो हमारे पास हैमर है, हथौड़ा है, उससे पीटेंगे। But take care that you don't hurt yourself in the process. लेकिन बच्चों ऐसा करते समय आपको ध्यान रखना है कि कहीं आपको चोट ना लग जाए। ट्राई टू हिट हार्ड, उसको बहुत ज़ोर से मारने की कोशिश करनी है। Hit hard also the aluminium wire, और इसी तरह आपको एल्युमिनियम के वायर को भी पीटना है। Then repeat the same kind of treatment on the coal piece, और जो कोयले का टुकड़ा आपने लिया है उसके ऊपर भी सेम प्रोसेस करना है, यानी कि उसको भी हथौड़े से पीटना है। एंड पेंसिल लेड, और जो लेड पेंसिल ली है उसको भी आपको पीटना है। Record your observation in table 4.2, और जो भी आप ऑब्जर्व करेंगे उसके बाद आपको इस टेबल में फिल करना है। देखिए यहाँ क्या कैसे फिल करेंगे। यहाँ दिया है iron nail, coal piece, aluminium wire और पेंसिल लेड। तो यहाँ पे शेप में चेंज जो भी होगा वो आप इसमें फिल करेंगे। फ्लैटन्स ब्रेक इनटू पीसेस, तो आयरन नेल का क्या होगा वो लिखेंगे, कोल पीस का क्या होगा वो लिखेंगे, एल्युमिनियम वायर में क्या चेंज होगा वो लिखेंगे, और पेंसिल लेड में क्या चेंज होगा वो लिखेंगे। तो ये आपको खुद एक्टिविटी करके देखनी है और इसमें फिल भी करनी है। You saw that the shape of iron nail and the aluminium wire change on beating. तो आपने देखा कि जो आयरन नेल है यानी कि लोहे की कील है और एल्युमिनियम वायर यानी कि एल्युमिनियम का जो तार है उसकी शेप पीटने के बाद चेंज हो गई। If they were beaten harder these could be change into sheet, और अगर इनको और ज़्यादा पीटा जाता तो ये एक शीट में भी चेंज हो सकते थे।
You might be familiar with silver foil use for decorating sweets. तो बच्चों, आप सब इस बात से परिचित होंगे कि जो हलवाई की दुकान होती है उस पर जो स्वीट्स बनती हैं उनके ऊपर सिल्वर फॉइल लगा होता है, बिल्कुल पतली सी परत लगी होती है सिल्वर फॉइल की। तो वो आपने देखी होंगी, जो कि मिठाइयों को डेकोरेट करने के लिए, सजाने के लिए लगाई जाती हैं। You must also be familiar with the aluminium foil use for wrapping food. तो बच्चों, आप सब एल्युमिनियम फॉइल के बारे में भी जानते हो, जिसमें कि खाना लपेटा जाता है, रैप करके रखा जाता है। The property of metals by which they can be beaten into thin sheet is called malleability. तो वह प्रॉपर्टी जिसके कारण metal को पीट पीट कर थिन शीट में, पतली शीट में कन्वर्ट किया जाता है, उसे कहते हैं आघात वर्ध्यता। क्या कहते हैं बच्चों? आघात वर्ध्यता। This is a characteristic property of metal. तो ये क्या है? मेटल्स का अभिलाक्षणिक गुण है। As you must have noticed, materials like coal and pencil lead do not show this property. तो जैसा कि आप जानते ही होंगे कि जो कुछ मटेरियल हैं जैसे कि कोयला और पेंसिल लेड इस प्रॉपर्टी को शो नहीं करेंगे। Can we call this as metals? तो क्या हम उनको metal कह सकते हैं, धातु कह सकते हैं? तो बच्चों, हमने यहाँ पे क्या सीखा कि धातुओं का सबसे पहला जो फिजिकल प्रॉपर्टी है वो क्या है? मेलेबिलिटी, यानी कि आघात वर्ध्यता है, कि उनको जब हम पीटते हैं तो वो टूटते नहीं हैं, बल्कि क्या हो जाते हैं, फैल जाते हैं और उनको पतली पतली शीट्स में भी कन्वर्ट किया जा सकता है। Can you hold a hot metallic pan which is without a plastic or wooden handle and not get hurt? बच्चों, क्या आपने कभी किसी मेटेलिक पैन को जिसमें आप चाय वगैरह बनाते हैं उसको बिना किसी प्लास्टिक हैंडल या वुडन हैंडल के पकड़ने की कोशिश की है, बिना किसी नुकसान पहुंचाए अपने आप को? परहैप्स नॉट, नहीं किया होगा। वाई? क्यों नहीं? क्यों नहीं किया होगा बच्चों? कि अगर हम उसको ऐसे पकड़ेंगे तो क्या होगा, हमारा हाथ जल जाएगा। Try to list some other experiences in which a wooden or plastic handle protect you from being hurt while handling hot things. तो आपको कुछ ऐसे एक्सपीरियंस भी की भी लिस्ट बनानी है जब प्लास्टिक के या वुडन के जो हैंडल होते हैं उसने आपको प्रोटेक्ट किया हो। कुछ आप काम कर रहे हों, किचन में काम कर रहे हों और metal के बने हुए किसी बर्तन में जब प्लास्टिक के हैंडल लगे होते हैं या वुड के हैंडल लगे होते हैं, उन्होंने आपको चोट लगने से बचाया हो या जलने से बचाया हो। तो उनकी आपको क्या करनी है, लिस्ट बनानी है। On the basis of these experiences what can you say about the conduction of heat by wood and plastic. तो इन सब एक्सपीरियंस के बेसिस पर आप जो हीट का ट्रांसफ़र होता है वुड और प्लास्टिक में से उसके बारे में क्या कह सकते हैं। तो बच्चों, जो हम पेन यूज़ कर रहे हैं किसी metal का, उसमें अगर हैंडल नहीं होगा प्लास्टिक या वुड का तो क्या होगा, जो हीट है वो ट्रांसफ़र होके हमारी बॉडी तक पहुंच जाएगी और हमारे जो हाथ हैं जिससे हमने उसको पकड़ा है वो जल जाएंगे। तो इसलिए इससे हमें पता लगता है कि प्लास्टिक और वुड क्या होते हैं, हीट के बैड कंडक्टर हैं। You must have seen an electrician using his screwdriver. What kind of handle does it have? Why? तो बच्चों, जो इलेक्ट्रिशियन होता है उसको देखा होगा आपने, जो स्क्रू ड्राइवर यूज़ करता है उसका हैंडल किस चीज़ का बना होता है, क्या आपने कभी नोट किया है? प्लास्टिक का बना होता है या किसी और धातु का बना होता है या फिर लकड़ी का बना होता है, क्या कभी ऑब्जर्व किया है आपने? और अगर प्लास्टिक का बना होता है या लकड़ी का बना होता है तो क्यों बना होता है, कभी इस बारे में सोचा है? तो चलिए एक्टिविटी के हेल्प से जानते हैं कि ऐसा क्यों होता है। Activity 4.2, recall how to make an electric circuit to test whether electricity can pass through an object और नॉट. तो आप याद कीजिए कि हमने सिक्स क्लास में पढ़ा था कि एक सर्किट कैसे बनाया जाता है जिससे कि ये चेक किया जा सके कि किसी ऑब्जेक्ट से इलेक्ट्रिसिटी पास होती है या नहीं। You might have perform the activity with various object in class six. तो अलग-अलग ऑब्जेक्ट के साथ हमने ये एक्टिविटी क्लास सिक्स में की भी थी। यहाँ देखिए, यहाँ क्या लगाई हुई है, बैटरी, यहाँ लगेगा ऑब्जेक्ट और ये है हमारा बल्ब। तो जो भी इस ऑब्जेक्ट की जगह रखा जाएगा उससे ये पता लगेगा कि किस किस ऑब्जेक्ट से इलेक्ट्रिसिटी पास होकर जाती है। Now repeat the activity with the materials mention in table 4.3। तो जो इस टेबल में मटेरियल दिए हुए हैं उनके साथ आपको ये एक्टिविटी करनी है। कौन-कौन से मटेरियल दिए हुए हैं? Iron, nail, sulphur, coal piece, copper wire. तो इनको बीच में लगा लगा के आपको ये एक्टिविटी करनी है। Observe and group these materials into good conductor and poor conductor. तो इस एक्टिविटी को करने के बाद आपको इनको क्या करना है, ग्रुप में डिवाइड करना है कि कौन से गुड कंडक्टर हैं और कौन से बैड कंडक्टर। जिन मटेरियल से होकर इलेक्ट्रिसिटी पास हो जाती है उन्हें कहेंगे गुड कंडक्टर, और जिन मटेरियल से पास होकर इलेक्ट्रिसिटी नहीं जाएगी उन्हें कहेंगे बैड कंडक्टर।
You observe that iron rod, nail and copper wire are good conductor while rolled sulphur piece and coal piece are poor conductor. तो उस एक्टिविटी को करने के बाद ये आप ये ऑब्जर्व करेंगे कि जो आयरन की रॉड या नेल है उसके साथ साथ कॉपर वायर है वो गुड कंडक्टर है इलेक्ट्रिसिटी के, और सल्फर का पीस और कोल पीस, कोयले का पीस, वो क्या है, पुअर कंडक्टर है। Oh, the meaning of recalling our experience and then of this activity was to show that metal are good conductor of heat and electricity. We learned this in class 6. तो ये बच्चे क्या बोल रही है कि हमने क्लास सिक्स में भी देखा था और पढ़ा भी था, और इस एक्टिविटी से भी हमने क्या सीखा कि जो metal होते हैं वो इलेक्ट्रिसिटी के गुड कंडक्टर होते हैं। Where do you find the use of aluminium and copper wire? तो आपको जो कॉपर वायर है और एल्युमिनियम वायर, उनके आपको यूज़ कहाँ कहाँ देखने को मिलते हैं। Have you seen wires of coal? तो बच्चों क्या आपने कभी कोयले की तारें देखी हैं? डेफिनेटली नॉट. तो बिल्कुल नहीं देखी होंगी आपने। और बच्चों ये जो वायर है एल्युमिनियम और कॉपर की, वो क्यों यूज़ की जाती हैं हमारे घरों में? जब इलेक्ट्रिसिटी के जितने भी काम होते हैं उसमें हम यूज़ करते हैं, तो क्यों यूज़ करते हैं? क्योंकि एल्युमिनियम और कॉपर दोनों ही इलेक्ट्रिसिटी के गुड कंडक्टर हैं। The property of metal by which it can be drawn into wires is called ductility. तो वह प्रॉपर्टी जिसके कारण मेटल्स को तार में कन्वर्ट किया जाता है उसको वो क्या कहलाती है? डक्टिलिटी कहलाती है, या तन्यता कहते हैं उसको हिंदी में। Have you ever notice the difference in sound on dropping an iron sheet, plate और metal coin and a piece of coal on the floor? बच्चों कभी आपने कोई metal का सिक्का या फिर कोई कोयले का पीस या फिर कोई आयरन की शीट ज़मीन पर गिरी हो ऊपर से, उसकी आवाज़ में कभी कोई फ़र्क महसूस किया है? क्या वो दोनों सेम दिख सुनाई देती हैं आपको? If not you can try it now. और अगर कभी नहीं किया है तो आप उसको ट्राई कीजिए कि एक सिक्का लीजिए, उसको ऊपर से फर्श पर डालिए तो उसकी आवाज़ कैसी होगी, और एक लकड़ी का टुकड़ा लीजिए, उसको फर्श पर डालिए, उसकी आवाज़ कैसी होगी। दोनों में डिफरेंस को नोट कीजिए। Do you note any difference in the sound produce? तो क्या आपने उन दोनों में कोई अंतर महसूस किया, कोई अंतर नोटिस किया कि उनकी ध्वनि के अंदर कि कैसी साउंड प्रोड्यूस होगी दोनों से? Have you seen wooden bells in temples? बच्चों क्या आपने कभी मंदिरों में लकड़ी की घंटियाँ देखी हैं? Can you give reason? क्या आप इसका कारण दे, दे सकते हो कि क्यों नहीं देखी हैं? कभी देखा है आपने बच्चों कि लकड़ी की घंटी लगी हों? किसकी घंटियाँ बनी होती हैं? Metal की।
The things made of metal produce ringing sound when struck hard. तो जो metal से बनी हुई चीज़ें होती हैं वो एक रिंगिंग साउंड प्रोड्यूस करती हैं जब वो किसी कठोर सतह से टकराती हैं। Suppose you have two boxes similar in appearance. मान लीजिए आपके पास दो तरह के बॉक्स हैं जो कि दिखने में एक जैसे दिखाई दे रहे हैं। One made of wood and the other of metal. एक लकड़ी का बना हुआ है और दूसरा metal का। Can you tell which box is made of metal by striking both the boxes? तो क्या आप उसको स्ट्राइक करके मार के बता सकते हैं कि कौन सा metal का बना है और कौन सा लकड़ी का? Since metal produce ringing sound they are said to be sonorous. तो क्योंकि जब metal होते हैं वो रिंगिंग साउंड प्रोड्यूस करते हैं, इसलिए उन्हें क्या कहते हैं? सोनरस कहा जाता है। सोनरस को hindi में कहा जाता है बच्चों ध्वनिक, यानी कि ध्वनि प्रोड्यूस करने वाले, जिससे कि ध्वनि उत्पन्न होती है। The material other than metals are not sonorous. और कुछ ऐसे मटेरियल्स भी होते हैं metal के अलावा जिससे कि ध्वनि उत्पन्न नहीं होती। After performing the above activities, we can say that some material are hard, lustrous, malleable, ductile, sonorous and good conductor of heat and electricity. तो जितनी भी ऊपर हमने एक्टिविटी की है उसके बाद हम क्या कह सकते हैं कि कुछ पदार्थ हार्ड होते हैं, चमकदार होते हैं, मेलेबल होते हैं, डक्टाइल, सोनरस, ध्वनि प्रोड्यूस करने वाले होते हैं और गुड कंडक्टर ऑफ हीट यानी कि ऊष्मा के अच्छे सुचालक होते हैं और साथ ही साथ इलेक्ट्रिसिटी के भी अच्छे सुचालक होते हैं। The materials which generally possess these properties are called metals. तो ऐसे मटेरियल जिनमें ये प्रॉपर्टीज़ होती हैं वो क्या कहलाते हैं? मेटल्स, यानी कि धातुएं कहलाते हैं। The examples of metals are iron, copper, aluminium, calcium, magnesium etcetera. और जो कुछ एग्जाम्पल दिए हुए हैं यहाँ पर, जैसे कि iron, copper, aluminium, calcium, magnesium, ये किस चीज़ के एग्जाम्पल हैं बच्चों? Metal के, धातुओं के। In contrast, material like coal and sulphur are soft and dull in appearance. जबकि कुछ मटेरियल जैसे कि कोयला और सल्फर कैसे होते हैं? सॉफ्ट होते हैं और दिखने में डल होते हैं। They break down into powdery mass on tapping with hammer. और अगर इनको हथौड़े से पीटा जाए तो ये क्या होंगे? पाउडर फॉर्म में टूटकर बिखर जाएँगे। They are not sonorous, और ये ध्वनि भी प्रोड्यूस नहीं करते। And are poor conductor of heat and electricity. और इसके साथ साथ ये हीट और इलेक्ट्रिसिटी के पुअर कंडक्टर होते हैं।
These materials are called non metals. इन्हें क्या कहा जाता है, इन पदार्थों को क्या कहते हैं हम? Non metals, अधातुएं कहते हैं। The example of non metals are sulphur, carbon, oxygen, phosphorus etcetera. और जो ये अधातुएं हैं, Non metal हैं, इनके उदाहरण क्या क्या हैं? कार्बन, सल्फर, ऑक्सीजन, फॉस्फोरस आदि। तो बच्चों, ये था chapter 4 का पार्ट 1। लेकिन चैप्टर को अच्छे से समझने के लिए इस चैप्टर का सेकंड पार्ट ज़रूर देखिए, जो कि हमारे आने वाले वीडियो में आएगा। आज की वीडियो में बस इतना ही। लेकिन अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कीजिए, जिससे कि मेरी आने वाली सभी वीडियोस आप तक पहुंच सकें और आप उनको देख सकें। और लास्ट में बस यही कहूँगी, घर पर रहिए मगर पढ़ते ज़रूर रहिए। Thank you for watching my video.